स्वागत है आपका टुडे Current Affairs में। शुरू करते हैं आज का प्रश्न। हाल ही में किस बैंक ने सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? A Axis bank, B State Bank of India, C IndusInd bank, D Punjab National Bank. Answer C IndusInd bank. Explanation IndusInd bank ने हाल ही में National Payments Corporation of India NPCI के साथ साझेदारी में यूपीआई सुविधा से लैस इंडसइंड बैंक सम्मान रुपे क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। ये कार्ड सरकारी क्षेत्र के कर्मचारियों के लिए लॉन्च किया गया। ये कार्ड अनगिनत फायदों के साथ लैस है। यह अलग अलग खर्चों पर cashback, complimentary movie ticket, advance cash पर शून्य शुल्क और आईआरसीटीसी लेन देन और ईंधन खरीद पर सरचार्ज से छूट दिलाने में सक्षम है। अगला प्रश्न, नई पीढ़ी के आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया। ये किस प्रकार की मारक मिसाइल है? ए हवा से हवा, बी सतह से हवा, सी हवा से सतह, डी सतह से सतह। आंसर बी सतह से हवा। एक्सप्लेनेशन रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने ओडिशा के तट पर एकीकृत परीक्षण रेंज आईटीआर चांदीपुर से नई पीढ़ी की आकाश मिसाइल का सफल परीक्षण किया। ये टेस्टिंग बहुत कम ऊंचाई पर हाई स्पीड वाले मानवरहित एयर टारगेट पर की गई। आकाश नई पीढ़ी की सतह से हवा सरफेस टू एयर में मार करने वाली मिसाइल रक्षा प्रणाली है। अगला प्रश्न,
स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की कैटेगरी में सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार किसे मिला? ए इंदौर और भोपाल, बी भोपाल और सूरत, सी सूरत और पटना, डी इंदौर और सूरत। आंसर डी इंदौर और सूरत। एक्सप्लेनेशन स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की श्रेणी में इंदौर और सूरत को देश के सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार मिला। इंदौर को लगातार सातवीं बार यह पुरस्कार मिला है। इसी कैटेगरी में नवी मुंबई को तीसरा स्थान मिला। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली के भारत मंडपम में स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 पुरस्कार प्रदान किए। अगला प्रश्न।
जनवरी 2024 में किस आतंकवादी समूह ने सोमालिया में संयुक्त राष्ट्र के हेलीकॉप्टर पर कब्जा कर लिया? ए अल शबाब, B Taliban, C Boko Haram, D ISIS. Answer A al Shabaab. Explanation 10 January 2024 को सोमालिया में अल शबाब लड़ाकों ने संयुक्त राष्ट्र के एक हेलीकॉप्टर पर कब्जा कर लिया। हेलीकॉप्टर में तकनीकी खराबी आ गई, जिसके कारण उसे गलगादुद क्षेत्र के गाडून गांव के करीब उतरना पड़ा। हेलीकॉप्टर ने बेलेडवेयने शहर से उड़ान भरी थी और इसमें नौ यात्री सवार थे, जिनमें सैन्यकर्मी और एक तीसरे पक्ष का ठेकेदार शामिल था। अगला प्रश्न, भारतीय नौसेना का बहुराष्ट्रीय अभ्यास मिलन 24 का आयोजन कहां किया जाएगा? A Kochi, B Visakhapatnam, C Mumbai, D Chennai. Answer B Visakhapatnam. Explanation भारतीय नौसेना का बहुराष्ट्रीय अभ्यास मिलन 24 का आयोजन 19 से 27 फरवरी 2024 तक विशाखापत्तनम में किया जाएगा। इससे पहले इस अभ्यास का 11वां संस्करण फरवरी मार्च 22 में पूर्वी नौसेना कमान के तहत विशाखापत्तनम में आयोजित किया गया था। मिलन एक द्विवार्षिक बहुराष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास है जो उन्नीस सौ पचानवे में लुक ईस्ट पॉलिसी के तहत चार देशों इंडोनेशिया, सिंगापुर, श्रीलंका, थाईलैंड की भागीदारी के साथ शुरू हुआ था।